आज जानेंगे Percentage निकालना। Percentage कैसे निकालते हैं। अब मानिए कि अगर कोई अंक मुझे तीस दिया हो, तीस का मुझे दस परसेंट निकालना हो। देखिए किसी भी नंबर में ऐसा चिन्ह लग जाए, ऐसा, इसी को क्या बोलते हैं, Percentage. ये कह रहा है तीस का मुझे दस परसेंट निकालना हो, तो तीस, तीस का तीस ऐसे ही लिखेंगे। का का मतलब क्या होता है, इसका का मतलब गुना, गुने, और उसके बाद ये दस दिया है तो दस को ऐसे ही लिखना है, और ये Percentage जो दिख रहा है इसी को भागे में सौ कर देंगे। भागे में सौ करने के बाद देखिए अब ये कटेगा तो इसको कटाएंगे, एक जीरो से ये, ये कट गया, एक जीरो से ये कट गया, तो अब देखिए बचा three into one, three, three into one बचा। अब इसका क्या आ गया, तीन आएगा। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब देखिए अगर आपसे बोला जाए कि पचहत्तर का अट्ठाईस परसेंट निकालिए, पचहत्तर का अट्ठाईस परसेंट निकालिए, तो देखिए इसके लिए भी एकदम सेम प्रोसेस है। आपको पचहत्तर लिखना है, फिर देखिए का का मतलब क्या होता है, अभी बताया था मैंने, गुणा, का का मतलब गुणा लिख दीजिए, और अट्ठाईस को आप ऐसे ही लिखेंगे। अट्ठाईस के बाद इस Percentage को क्या करते हैं, बाटे में सौ लिख देते हैं। अब देखिए इसमें कटने वाला हो जो कटाइए, नहीं कटने वाला हो तो आपको तो पहले गुणा करना पड़ेगा पचहत्तर और अट्ठाईस में। पचहत्तर और अट्ठाईस का गुणा करेंगे इक्कीस सौ आएगा, इक्कीस सौ भागे सौ कर देना है। अब इसमें भाग देंगे, मान लीजिए दो जीरो से दो जीरो कट गया तो डायरेक्ट यहाँ सिंपल दिख रहा है इक्कीस आएगा। चलिए ये भी समझ में आ गया होगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही मान लीजिए कि अगर आप जीन्स के दुकान पे जाते हैं तो क्या होता है कि जीन्स वाले, जीन्स का रेट है तेरह सौ। अब तेरह सौ का बोलता है कि बीस परसेंट मैं कम करूँगा, तेरह सौ रुपये का जीन्स है और बीस परसेंट आपको कम करके वो देगा, तो वो कैसे निकालेंगे आखिर, इसमें भी वही करना है, तेरह सौ इंटू तेरह सौ, अब का का मतलब क्या होता है गुने इंटू, और बीस को ऐसे ही लिख देंगे। अब परसेंट का हम बताए थे बाटे में लिख के सौ लिख दिया जाता है। अब देखिए इसमें क्या होता है कि इसमें ये दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएगा। अब देखिए तेरह इंटू बीस, तो तेरह इंटू बीस इसको गुणा करेंगे तो इसका कितना आएगा आपका, गुणा कर लीजिए दो सौ साठ आएगा। इस, अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।